सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, हेलो, सत श्री अकाल। दोस्तों welcome back to simple talk. आप देख रहे हैं मेरा वीडियो ब्लॉग ऑपरेशन कारी और इस पे आप देख रहे हैं सिंपल टॉक्स चैनल पे। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपको इंट्रोड्यूस करवाया था कि एक रोबोटिक सर्जरी क्या होती है और किस हिसाब से काम करती है, उसका हिस्ट्री क्या है, किस हिसाब से डेवलप होते हुए आज किस स्थिति में है। लेकिन इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि एक रोबोटिक सर्जरी को अंजाम देने में कितना कॉस्ट डॉक्टर को लगाना पड़ता है, कितना कॉस्ट और कितना मतलब बिल चुकाना पड़ता है एक पेशेंट को, और आगे काफ़ी चीज़ें हम आपको बताएंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों किसी भी सर्जरी का बिल कुछ इस हिसाब से बनता है कि डॉक्टर के टाइम की वैल्यू वैल्यू क्या है, कितनी कीमत वो अपने एक सर्जरी पे लगा रहे हैं, कितना समय लगा रहे हैं, और एक सर्जरी में जो दवाएं लग रही हैं उनका बिल कितना होता है, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट का बिल क्या होता है, और उस सब के बाद जो ओटी का पे है, जो बाकी सब चीज़ों का है, वो कितना खर्च कुल मिला के बैठता है। सो चलिए इसको थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि जो ये रोबोटिक सर्जरी है इसको अंजाम देने के लिए जिन रोबोट्स को ख़रीदना पड़ता है, जो मशीनरी होती है पूरी पूरी, इस मशीनरी को पूरे के पूरे मशीनरी को ख़रीदने में लगभग 20 से 25 करोड़ रुपए खर्च हो जाते हैं। और क्योंकि अभी भारत में बहुत ही ज़्यादा ये मतलब चर्चे में नहीं आई है, बहुत ही ज़्यादा लोग इसके तरफ रुझान कम है थोड़ा सा, तो इसके वजह से जो लोग ख़रीद ले रहे हैं इस रोबोटिक सर्जरी वाली मशीन को, वो सर्जरी तो कर ले रहे हैं, लेकिन क्योंकि उनको अच्छा खासा इन्वेस्ट करना पड़ रहा है इस मशीनरी के ऊपर और लोगों का उसके तरफ ध्यान थोड़ा कम है, तो इस हिसाब से भी ये सर्जरी थोड़ी सी महंगी पड़ेगी। दूसरी चीज़ क्या है कि इसके ऊपर काम करने का मतलब है कि डॉक्टर बहुत ही ब्रिलियंट और बहुत ही आधुनिक तरीके के होंगे, तो उनकी बिल भी अच्छी खासी होगी, और साथ में जो एनेस्थीसियोलॉजिस्ट होंगे उनकी भी थोड़ी बहुत बिल होगी ही होगी, मतलब थोड़ा बहुत तो उनको भी देना ही पड़ेगा, क्योंकि वो बहुत ही ब्रिलियंट लोग होंगे तब जाके इस तरह की सर्जरी को आसानी से बहुत ही कम समय में वो मतलब कर पाएंगे। दूसरी चीज़ क्या है कि उसके जो दवा खर्च होगी और जो इन सब चीज़ों का, तो हम ये कह सकते हैं कि ये बिल तो प्राइवेट हॉस्पिटल हो तो फिर मतलब खुद ही तय करेंगे, लेकिन हम एवरेज ये कह सकते हैं कि जो नॉर्मल बिल होता है, जो जैसे मान लीजिए कि सिजेरियन यदि हम करवाते हैं तो सिजेरियन का जो नॉर्मल बिल होता है ये कह सकते हैं बीस पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के आसपास रह सकता है। तो इस हिसाब से यदि हम सिजेरियन रोबोटिक हिसाब से करते हैं, रोबोटिक सर्जरी के हिसाब से करते हैं, तो इसका सीधे दो से तीन गुना बढ़ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि साठ से अस्सी हज़ार रुपये कम से कम पड़ सकता है या उससे थोड़ा महंगा पड़ सकता है, लेकिन इससे कम नहीं पड़ेगा। ये है रोबोटिक सर्जरी के एक सर्जरी की कीमत। अब हम जान लेते हैं कि ये इतना क्यों हो रहा है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, टाइम और उस पर इन्वेस्टमेंट के हिसाब से उसका बिल तय होता है। दूसरी चीज़ क्या है, इस सर्जरी में कितना समय लगेगा। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको बता दूं कि नॉर्मल सर्जरी जो डेली रूटीन में की जाती है, चाहे वो ओपन हो चाहे वो लेप्रोस्कोपिक से हो, तो हम देखेंगे कि जो ओपन सर्जरी होती है वो बस डॉक्टर को मतलब सीधे आना होता है, जो भी आपके डॉक्टर साहब हों, जो भी सर्जन हो, वो सीधे आते हैं, ऑपरेट करते हैं डायरेक्टली, जो भी एनाटॉमी उनको डायरेक्ट पता होती है, अपने हाथ से हर एक चीज़ करना होता है। तो फिर उसमें जो है लेप्रोस्कोपिक के अपेक्षा टाइम थोड़ा सा कम लगता है, लेकिन हमेशा नहीं, कभी-कभी कम लगता है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अगर सर्जरी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड तरीके से है, मतलब मान लीजिए एक पित्ताशय की सर्जरी के बारे में देख लीजिए, यदि नॉर्मल देखा जाए तो हम लेप्रोस्कोपिक से करेंगे तो उसमें बहुत ही कम समय लग सकता है, हो सकता है 20 मिनट में ही ख़त्म हो जाए, हो सकता है कि 40 मिनट में ही ख़त्म हो जाए। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि जो पित्ताशय होता है, जो गॉल ब्लैडर होता है, लीवर में पूरी तरीके से चिपक चुका होता है, फैट से पूरी तरह से बंध चुका होता है, वो पता नहीं चल पाता है कि किस प्रकार से किया जाए। तो ऐसे में उसको ओपन करना बेहतर होता है। लेकिन ओपन करने के बाद क्योंकि वो बहुत ही बुरी तरीके से मतलब फंस चुका होता है, तो ओपन करने के बाद हम एक एक स्टेप जब नीचे जाते हैं तो काफ़ी सारी वेसल्स होती हैं, काफ़ी सारी चीज़ों को देखते हुए नीचे जाना है आपको बचा के एक एक जो है कि उसके बाद डक्ट को और उसको ढूंढ के फिर मतलब हम कह सकते हैं कि जहाँ नॉर्मली देखा जाए तो जो ओपन सर्जरी है इसमें उससे लेप्रोस्कोपिक के अपेक्षा कहीं ना कहीं ज़्यादा समय लग जाता है। लेकिन यदि एक्सपीरियंस लेप्रोस्कोपिक का कम हो तो लेप्रोस्कोपिक में बहुत ही ज़्यादा समय लग सकता है, क्योंकि यहाँ आपको डायरेक्ट वैसे ही करना है जैसे बाकी चीज़ें करते आ रहे हो। आपको हाथ चलाना बेशक आता ही होगा, लेकिन लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट चलाने के लिए आपको एक्सपीरियंस ज़रूरी है। तो इस यहाँ पे यदि एक्सपीरियंस कम है तो आपको जो है लेप्रोस्कोपिक सर्जरी करने में समय ज़्यादा नहीं, कुछ ज़्यादा ही, मतलब जो चीज़ एक घंटे में ख़त्म होगा, हो सकता है वो लेप्रोस्कोपिक तरीके से क्योंकि एक्सपीरियंस कम हो तो आपको तीन घंटे या फिर चार घंटे भी लग सकते हैं। लेकिन वही चीज़ जब आ जाए रोबोटिक सर्जरी पे, तो क्योंकि ट्रेनिंग जो है रोबोटिक सर्जरी के हिसाब से नहीं हुई है, तो हम कह सकते हैं कि जो टाइम आपको यहाँ इन्वेस्ट करना पड़ता है, चाहे वो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी पे हो या फिर ओपन सर्जरी पे हो, तो उसके लिहाज से देखा जाए तो जो रोबोटिक सर्जरी है उसमें कम से कम ढाई से तीन गुना ज़्यादा समय लगेगा, क्योंकि आपको ट्रेंड अभी बहुत ही अच्छे से नहीं हुए हैं। तो इस हिसाब से कह सकते हैं कि उस पर टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा उस पर समय वाकई में कम लगेगा और ये सुनहरा अवसर होगा रोबोटिक सर्जरी के हिसाब से हम लोगों के ऊपर भी। सो दोस्तों इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि रोबोटिक सर्जरी में समय थोड़ा ज़्यादा लगता है, लेकिन अब सवाल आता है कि यदि समय भी ज़्यादा लग रहा है, पैसा भी ज़्यादा लग रहा है, तो फिर इसको चलन में क्यों लाया जा रहा है? तो उसका सीधा सीधा जवाब है कि इसमें इन्फेक्शन कम होता है, क्योंकि ओपन सर्जरी में एक डॉक्टर, एक एनेस्थीसियोलॉजिस्ट और दो तीन सर्जन होते हैं, लेकिन इसमें इन सभी चीज़ों से बचाव होता है और इन्फेक्शन से आप कह सकते हैं कि जहां ओपन सर्जरी में अथवा लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में एक सर्जन के अलावा और भी कई लोग इन्वॉल्व होते हैं, पेशेंट को टच करते हैं, फिजिकल टच की वजह से इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर मौजूदा पेंडेमिक वाले समय को देखते हुए हम कह सकते हैं कि जब एक दूसरे से दूरी बना के रखना है तो ऐसी स्थिति में सर्जरी के दौरान ये पॉसिबल नहीं हो सकता है।
तो इस प्रकार कम होता है।
और जब इमरजेंसी सर्जरी जाती हैं तो कई बार ऐसा होता है कि कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट जो कि लगभग चार पाँच घंटों में आती है, उसका इंतज़ार किए बगैर हमें अपनी सेफ्टी का ध्यान रखते हुए, पेशेंट की सेफ्टी का ध्यान रखते हुए सर्जरीज़ को अंजाम देना पड़ता है। लेकिन जब बात आती है रोबोट रोबोटिक सर्जरी की, तो क्योंकि उसको टच नहीं करना होता है, बाकी सारी की सारी चीज़ें जो है डॉक्टर के गाइडेंस के हिसाब से रोबोट करते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि बिना कोविड टेस्ट के भी वो सर्जरी को अंजाम दिया जा सकता है। सो, दोस्तों ये कुछ खास रीज़न हैं जिसके वजह से इस सर्जरी को बहुत ही अच्छे तरीके से चलन में लाया जा रहा है। और जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा हमें लगता है कि ये रोबोटिक सर्जरी जो है चिकित्सा जगत में क्रांतिकारी बदलाव लेके आ रहा है और पूरी तरीके से हम उस पर निर्भर होने वाले हैं। सो, दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि हम आने वाले वीडियोस जब डालें तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। Thank you आपके कीमती समय।